आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ pyridoxine हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट के बारे में। जब हमारी बॉडी में विटामिन B6 की कमी हो जाती है तो हमारी बॉडी में बहुत सारे प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो विटामिन B6 की कमी से हमारी बॉडी में जो भी प्रॉब्लम होती है उसको ठीक करने के लिए इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। विटामिन B6 हमारे ब्रेन के लिए बहुत अच्छा होता है। Vitamin B6 amino acid, protein and carbohydrate के मेटाबॉलिज्म में भी हेल्पफुल होता है। इसकी वजह से हमारे हाथों में और पैरों में दर्द नहीं होता है और ये हमारे ब्रेन के लिए अच्छा होता है। इस वजह से हमें डिप्रेशन और कन्फ्यूज़न जैसी बीमारी नहीं होती है। अगर विटामिन B6 की कमी हो जाती है तो हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है और इसकी वजह से अगर विटामिन B6 कमी हो जाती है हमारी बॉडी में तो उसकी वजह से हमें डिप्रेशन हो सकता है, हमें कन्फ्यूज़न फील हो सकता है, बाद में हमें डिमेंशिया जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। विटामिन B6 की कमी से माइक्रोसाइटिक एनीमिया भी होती है और टंग भी हमारा स्वेल हो जाता है, जिसको ग्लोसाइटिस बोला जाता है। तो टंग रेड हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है इसमें, तो ये भी विटामिन B6 की ही कमी से होता है। विटामिन B6 की कमी से डर्मेटाइटिस भी होता है, जो स्किन इन्फेक्शन होता है और इसकी वजह से लिप के बीच में क्रैक हो जाती है। लिप के साइड में जो क्रैक होती है, जिसको चिलोसिस भी बोला जाता है, वो भी विटामिन B6 की ही कमी से होता है। तो ऐसी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो उस टाइम इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। इस दवाई को इपिलेप्टिक सीजर के ट्रीटमेंट में भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि हमारे ब्रेन के लिए विटामिन B6 बहुत अच्छा होता है। इसकी वजह से सबसे पहले जब इपिलेप्टिक सीजर होती है तो एंटी इपिलेप्टिक दवाई नहीं दी जाती है, उसे पहले विटामिन B6 की दवाई दी जाती है उसके ट्रीटमेंट के लिए। अगर ये इससे ठीक हो जाता है तो ठीक है, अगर विटामिन B6 के वजह से ठीक नहीं हो पा रहा है तब दिया जाता है एंटी इपिलेप्टिक दवाई। और अगर कोई पेशेंट बहुत ही लंबे टाइम से आइसोनियाजिड दवाई का यूज़ कर रहा है तो उसके अंदर विटामिन B6 की कमी हो जाती है। तो विटामिन B6 को ठीक करने के लिए, उसके बैलेंस को बनाए रखने के लिए भी इस दवाई को दिया जाता है, pyridoxine हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट को। क्योंकि विटामिन B6 हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है, तो अगर विटामिन B6 की कमी हो जाती है हमारी बॉडी में तो हमारा इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर हो जाता है। अगर हमारा इम्यून सिस्टम ही कमज़ोर हो जाएगा तो हमारी बॉडी में जल्दी इन्फेक्शन होगा, हमें अलग-अलग तरह की बीमारियां जल्दी होगी। इस वजह से अगर इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करके रखना है तो हमें विटामिन B6 की कमी अपने बॉडी में नहीं होना देना चाहिए। तो pyridoxine हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट को हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही लेना चाहिए, क्योंकि पेशेंट का क्या कंडीशन है वो एक डॉक्टर ही जान सकता है। तो कभी भी कोई भी दवाई आप अपने से यूज़ ना करें।
और ये क्योंकि विटामिन B6 के लिए है तो हमारी बॉडी में बहुत सारे फंक्शन होते हैं जो विटामिन B6 की वजह से होता है। तो बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकती है अगर इसकी कमी हो गई तो। तो डॉक्टर वही कंडीशन पहले चेक करते हैं, उसके बाद इस दवाई को सजेस्ट करते हैं। इसलिए आपको हमेशा प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से ही लेना है। लेकिन ऐसे भी फूड पाए जाते हैं जो आपको रेगुलर यूज़ करना चाहिए, जिससे कि हमारी बॉडी में विटामिन B6 की कमी ही ना हो, ताकि हमें कोई भी प्रॉब्लम फेस करने की ज़रूरत ना हो। तो ऐसे ही कुछ फूड के बारे में हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला आता है अमरूद। अमरूद बहुत ही कॉमन है, कहीं भी आपको मिल जाता है, तो आपको अमरूद को अपने डाइट में शामिल करना चाहिए ताकि आपके बॉडी में विटामिन B6 की कमी ना हो। दूसरा आता है पालक, जो कि बहुत ही कॉमन सब्जी है। तीसरा आता है प्याज, जो कि रेगुलर आप यूज़ ही करते हैं। नेक्स्ट है कटहल। कटहल की आप सब्जी भी खा सकते हो या फिर उसको फ्रूट के तरह भी खा सकते हो, जो कि विटामिन B6 का अच्छा सोर्स है। नेक्स्ट आता है छोला, जो कि आप कॉमनली कहीं भी आपको मिल जाता है और आप खाते भी होंगे। नेक्स्ट आता है avocado. Avocado of course common नहीं है, तो आप इसके अलावा किशमिश वगैरह, किशमिश में भी मिलता है आपको, अखरोट में भी मिलता है, एंड आलमंड जो होता है, आलमंड में भी विटामिन B6 बहुत ही अच्छी मात्रा में होता है। और पिस्ता, पिस्ता में तो बहुत ज़्यादा होता है विटामिन B6। और चीज़ का भी आप यूज़ कर सकते हो, चीज़ भी एक अच्छा सोर्स है इसका। इसके अलावा आपको बनाना, मूंगफली, काजू, फ्लैक्स सीड, इन सब में भी विटामिन B6 अच्छी मात्रा में मिलती है। तो आपको रेगुलरली अपने डाइट में इन सब चीज़ों को शामिल करना चाहिए ताकि आपकी बॉडी में कभी भी विटामिन B6 की कमी ना हो। तो अगर आपको डाइट से विटामिन B6 अच्छी मात्रा में नहीं मिल पाती है तो विटामिन B6 की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। तो जब कमी होती है तभी pyridoxine हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट को डॉक्टर सजेस्ट करते हैं ताकि आपकी बॉडी में जो भी प्रॉब्लम हो रही है इसकी वजह से वो ठीक हो पाए। तो ये दवाई आपको अलग अलग स्ट्रेंथ में मिल सकता है मार्केट में, जैसे ये ten M G, twenty five M G, forty M G, fifty M G, hundred M G, one fifty M G, ऐसे ही अलग अलग स्ट्रेंथ में मिलता है। और ये अलग अलग ब्रांड में भी आते हैं, अलग अलग कंपनी इसे बनाती है, जिसमें pyridoxine ही होगा, pyridoxine हाइड्रोक्लोराइड के नाम से। तो कुछ यहाँ पे मैं ब्रांड के नाम बता देती हूँ, जैसे कि बी लॉन्ग। बी लॉन्ग जो होता है ये ब्रांड का नाम है और इसके अंदर pyridoxine ही है, लेकिन ये सस्टेन्ड रिलीज टैबलेट के फॉर्म में आता है, यानी कि एक बार आप खाओगे और वो धीरे धीरे आपकी बॉडी में रिलीज़ होता है, लेकिन उसके अंदर दवाई pyridoxine ही होगा। और अलग ब्रांड देखते हैं जैसे कि पायरोप्लेक्स, के एल बी सिक्स, तो ऐसे ही कुछ नाम है जो कि मार्केट में आपको मिल जाएगा। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो। तो ऐसे ही दवाई से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो आप मेरे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करते हुए जाएँ।